नमस्कार दोस्तों, श्री राधे। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल Jyotish Panchang. मैं अंशुल त्रिपाठी, आपका ज्योतिषविद एवं वास्तु शास्त्री। मित्रों, आज हम बात करेंगे उन लोगों के बारे में जिनको अपनी जन्म का केवल महीना पता है। कई बार ऐसा होता है, लोग बोलते हैं हमको सन नहीं पता है, डेट नहीं पता है, केवल हमको महीना पता है। तो आज हम बात करेंगे जनवरी महीने में पैदा हुए लोग कैसे होते हैं। जनवरी साल का पहला महीना माना जाता है और पहला अंक सूर्य से प्रभावित माना जाता है। इस जनवरी महीने में बड़े-बड़े लोगों ने जन्म लिया है, जैसे कि आप लोग जानते होंगे महाराष्ट्र के बाला ठाकरे साहब हों, चाहे आज़ादी की लड़ाई में लड़ने वाले सुभाष चंद्र बोस हों, चाहे आधुनिक युग में दीपिका पादुकोण हो, चाहे गांधी फैमिली में प्रियंका गांधी हो, ऐसे बड़े-बड़े लोगों ने इस महीने में जन्म लिया है। आज हम बात करेंगे कि इस महीने में जन्म लेने वालों में क्या गुण पाए जाते हैं और अंत में कुछ उपचार भी जरूर बताएंगे जिसको आप करेंगे तो आपको अवश्य लाभ होगा। सबसे पहले इनका आत्मसम्मान खूब होता है। कभी-कभी यह आत्मसम्मान ईगो का रूप ले लेता है। शुरू से महत्वाकांक्षी लोग होते हैं, जहां पे भी रहते हैं वहां लीडरशिप या प्रधानता ये करना चाहते हैं और करते भी हैं। लेकिन आत्मसम्मान कभी-कभी इनका इतना बढ़ जाता है कि आसपास के लोगों को ये बात चुभने लगती है, जिस कारण से आसपास का माहौल इनका विरोधी हो जाता है। ऐसे तो कला के साथ-साथ अपनी संस्कृति और अपने समाज का भी पूर्ण समर्थन करते हैं। अपने पैरों पे कम उम्र में ही खड़ा होना चाहते हैं। पिता और पुत्र के बीच में हमने देखा है कि एक अच्छा सामंजस्य नहीं बन पाता है जो बनना चाहता है। जब ये पुत्र रहते हैं तो पिता से नहीं बनती और जब ये पिता बनते हैं तो इनके पुत्र से भी नहीं बन पाती है। रही बात वैवाहिक जीवन की, तो ये लोग अपने काम में कभी-कभी इतने मशगूल हो जाते हैं कि अपने लाइफ पार्टनर को वो समय नहीं दे पाते हैं जो देना चाहिए। ऐसे तो ये अंदर से इस मामले में साफ आदमी होते हैं। रही बात करेक्टर की, तो करेक्टर के संबंध में भी देखा गया है कि चीज़ें बड़ी क्लियर करना चाहते हैं। अपने नाम और प्रभाव को खराब होने देने से डरते हैं। ये चाहते नहीं कि अगर इनकी कोई गलत बात हो समाज में जाए, पब्लिक उसको बिल्कुल जाने। इस कारण से बहुत बार ये गलतियां करते करते अपने आप को संभाल लेते हैं।
शिक्षा में बात कही जाए, शिक्षा में अच्छे होते हैं। इनको अक्सर देखा गया है कि टेक्निकल चीज़ें काफ़ी अच्छे से समझ में आती है। साहित्य के शौकीन होते हैं, कला के शौकीन होते हैं, खेल में अच्छे खिलाड़ी तो होते ही हैं, लेकिन खेल खिलाड़ियों को बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं, प्रोत्साहन करते हैं, इन चीज़ों को बहुत पसंद करते हैं कि अगर कोई खेल आदि में कार्य करता है। सिविल सेवाओं में भी इनको देखा गया है, मेडिकल क्षेत्र में भी अच्छा विकास करते हैं। इनका जो अपना सोचने का तरीका होता है वो आत्मकेंद्रित होता है, अपने के साथ लोगों को जोड़कर देखते हैं। ये चाहते हैं कि समाज में मैं आगे बढ़ूं, लोगों की मदद करूं, लोगों को सहयोग करूं और मेरे कहने से चीज़ें आगे बढ़ें। जब कोई भी आदमी इनकी शरण में आता है या इससे मदद मांगता है, अगर वाकई में वो नीडी होगा और इनसे ही मदद मांगता है तो उसकी पूरी मदद करने की सोच इनके अंदर होती है। ये चाहते हैं कि इस आदमी को एक सही दिशा दी जाए। अब संतान की अगर बात की जाए तो कई बार इनको संतान होने में थोड़ी सी विलंब होती है। ऐसे तो इनको बेटा प्राप्त ही होता है, कन्या भी प्राप्त होती है, पुत्र के योग ज़्यादा पाए जाते हैं, लेकिन किसी बड़े बुजुर्ग के आशीर्वाद या भगवान की कृपा से ही इनको प्राप्त होते हैं। अक्सर देखा गया है कि गले, शरीर के ऊपरी हिस्से में इनको बीमारी की संभावना रहती है। कई बार यह बीमारी आंख या कान, सर दर्द के रूप में देखा जाता है या बीपी आदि की समस्याएं भी इनमें पाई जाती है। परिवार से जो सपोर्ट इनको मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता है। ये परिवार को खुद आगे बढ़कर मदद करते हैं। कई बार हमने देखा परिवार ही नहीं, अपने रिलेटिव्स हुए, अपने आसपास के माहौल हुए, उन सब का भी सहयोग करते हैं। यही नहीं, ये जहाँ पे भी जाते हैं लोग इनको पूछते ज़रूर हैं। ये जल्दी लोगों से फेमिलियर हो जाते हैं, लोग इनके बारे में जानना चाहते हैं। अब हम बात करें कि क्या ऐसा करें कि जिससे इनके जीवन में पॉजिटिव चीज़ें बढ़ जाएं, तो सबसे पहले हम कहेंगे कि इनको सुबह उठने की आदत बना लेनी चाहिए। नमक कम खाना चाहिए, थूकना बिल्कुल नहीं चाहिए। सुबह उठ के अगर सूर्य को जल देते हैं, वो भी ऑरेंज कलर वाले सूर्य को, तो इससे अच्छा कुछ नहीं होगा। हाँ, आफ्टर सनसेट आपने देखा होगा रविवार का व्रत जब लोग रहते हैं तो सूर्योदय से पहले ही डिनर कर ले, मतलब फलहार कर लेते हैं।
तो इनको चाहिए लेट नाइट कभी भोजन नहीं करना चाहिए। जब ये लेट नाइट भोजन करते हैं तो लक्ष्मी जी के साथ साथ सूर्य भी कमज़ोर होते हैं। तो जो इनको बॉस बनना चाहिए, जो आगे विकास करना चाहिए, उनमें भी कमी आती है। साथ में पैसे की क्राइसिस भी आती है, हेल्थ की भी समस्या आती है। कई बार तो हमने देखा है इनको कमर और पेट की बड़ी समस्याएं शुरू हो जाती हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, जल्दी खाना है, जल्दी आपको उठना भी है और सूर्य की उपासना करनी है। ब्लैक कलर को थोड़ा सा अवॉइड करना है। ऑरेंज कलर का प्रयोग आप अच्छे से कर सकते हैं। हाँ, कुछ लोगों के मन में होगा कि हम कोई स्टोन बना दें, बता दें, तो हमने पहले भी बताया है, स्टोन बिना कुंडली दिखाए कभी मत पहनिए। केवल आप डेट के अकॉर्डिंग जब स्टोन पहनते हैं तो उसमें कई बार निगेटिव रिजल्ट भी आते हैं। इसलिए कभी भी न्यूमरोलॉजी और एस्ट्रोलॉजी को मिक्स करके आप स्टोन धारण करें। ऐसे लोगों को पूरब मुखी मकान ज़्यादा अच्छा रहता है या उत्तर का लें। पश्चिम मुखी मकान से थोड़ा बचें, नहीं तो इनको मानसिक उलझन की संभावना बढ़ जाती है। तो मित्रों, आज हमने उन लोगों के बारे में बात की जिनको केवल अपना महीना पता है, डेट नहीं पता है, सन नहीं पता है। वो परेशान रहते हैं कि आखिर हम अपने बारे में कैसे जानें। और आपको हमने बताया कि आपके महीने में, जनवरी महीने में बड़े-बड़े सेलिब्रिटी ने जन्म लिया है। बाल ठाकरे साहब और सुभाष चंद्र बोस साहब, ये लोग बड़ी हैसियत के आदमी थे, अपने समय के एक युग पुरुष थे। तो मित्रों, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। आपको कुंडली दिखानी है या वास्तु के बारे में जानना है तो दिए नंबर पर फ़ोन करके आप हमसे बात कर सकते हैं, अपने समय को निश्चित करके। हाँ, हमारी ज्योतिष की क्लासेज भी टाइम टाइम से चलती रहती है। जो भी लोग ज्योतिष सीखना चाहते हैं वो ज़रूर इस नंबर पर कॉल करें और हमारी कक्षा में आएँ। एक अच्छी क्लास, एक व्यवहारिक क्लास आपके लिए रखी जाएगी। इसी के साथ हम फिर मिलेंगे फरवरी महीने के लिए। नमस्कार, श्री राधे।
उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो इसे लाइक करना ना भूलें। ज्योतिष और पंचांग से जुड़ी जानकारी हम आपके लिए लाते रहेंगे, तो आपके अपने YouTube चैनल Jyotish Panchang को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन लगातार मिलती रहे।